नमस्कार दोस्तों, ये एक नया टॉपिक है, आंकड़ों का संग्रह, जिसे Collection भी कहते हैं और संकलन भी कहा जा सकता है। तो ये टॉपिक अपने आज करेंगे। यह एक महत्वपूर्ण टॉपिक है संगणक 2018 की परीक्षा के लिए इम्पोर्टेंट टॉपिक है ये एक। तो अपने ये टॉपिक कर रहे हैं शुरू। उससे पहले सांख्यिकी का आपने सामान्य परिचय किया था, वो अभी तक वीडियो आपने नहीं देखा है तो उसको भी देख लीजिएगा। तो नमस्कार दोस्तों, तो अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लेना, ताकि संगणक भर्ती परीक्षा 2018 से संबंधित जो भी वीडियो मैं डालूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और जिन्होंने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिया उनको धन्यवाद। तो दोस्तों, आज एक नए टॉपिक की शुरुआत करते हैं, आंकड़ों का संग्रह, Collection से। तो स... तो इसका उद्देश्य देखिए क्या होता है, यानी आंकड़े के संग्रह करने का, आंकड़ों को संग्रह करने का उद्देश्य क्या होता है, यानी किसी समस्या के स्पष्ट एवं ठोस समाधान के लिए साक्ष्य जुटाना। मान लो अपने पास कोई समस्या हो गई तो उसकी समस्या का समाधान कैसे करेंगे, तो उसके लिए अपने को कोई न कोई साक्ष्य जुटाने पड़ेंगे, ये समस्या किस प्रकार हल हो सकती है। तो इसलिए हम इसको आंकड़ों का संकलन करेंगे। जैसे उदाहरण बताया गया है कि देश में खाद्यान्न उत्पादन की प्रवृत्ति को जानना है, विदेश में कितना खाद्यान्न उत्पादन हुआ था, किस वर्ष क्या हुआ था, तो हम इसके आंकड़ों का ही संकलन करेंगे, इकट्ठा करेंगे आंकड़े, देखेंगे कि उन्नीस सौ इक्यानवे में कितना हुआ था, दो हज़ार एक में कितना हुआ था, तो ये आंकड़ों का संग्रह हो जाता है। अब आगे देखिए टॉपिक, आंकड़ों के संग्रह कितने प्रकार से कर सकते हैं, किस प्रकार से कर सकते हैं। तो ये देखिए आंकड़ों के स्रोत, ये आंकड़ों के स्रोत है, दो प्रकार के होते हैं आंकड़े, पहला है प्राथमिक आंकड़े और दूसरा द्वितीयक आंकड़े। अब प्राथमिक आंकड़े कौन से होते हैं, जैसे कोई व्यक्ति जांच पड़ताल या पूछ कर एकत्रित करता है, डायरेक्ट एक व्यक्ति के पास गया और इससे पूछा कि आपके कितना अनाज हुआ है, या जो भी जानकारी प्राप्त करनी है वो सीधे किसी व्यक्ति से पूछ कर ही जाँच पड़ताल कर ले जाती, और जो अपने आंकड़े मिलेंगे उसे हम प्राथमिक आंकड़े कहेंगे। अब द्वितीयक आंकड़े देखिए, यानी किसी दूसरी संस्था द्वारा इस प्राथमिक आंकड़ों को ही संग्रहित तथा संशोधित किया जाता है।
उसे हम क्या कहेंगे, द्वितीयक आंकड़े कहते हैं। समझ गई बात आप कि आंकड़े दो प्रकार के होते हैं, प्राथमिक आंकड़े जो मतलब सीधे व्यक्ति द्वारा ही पूछ करके अपने प्राप्त कर लेते हैं, और द्वितीयक आंकड़े वे होते हैं जो पहले वाले पूछे गए आंकड़े किसी संस्था के द्वारा उन आंकड़ों को संग्रहित किया और संशोधित किया और सही स्रोत लिख दिया किताबों में, तो वो हो गए द्वितीयक आंकड़े कहलाएंगे। प्राथमिक आंकड़े प्रत्यक्ष होते हैं और द्वितीयक आंकड़ों में उसका स्रोत होता है, प्रकाशित स्रोत होता है किताबों में जैसे देख रहे हैं अपने, वो द्वितीयक आंकड़े होते हैं। अब देखिए आगे हम आंकड़े कैसे संग्रहित करते हैं, भी संग्रहित करते कैसे, संग्रहण जिसका Collection कैसे करते हैं, तो एक प्रश्नावली बनाई जाती है, प्रश्नावली की सहायता से हम उनका सर्वेक्षण करते हैं कि किस प्रकार के अपने प्रश्न पूछेंगे, उससे क्या क्या पूछना है, किस प्रकार इसके आंकड़े इकट्ठे करने हैं। तो प्रश्नों की सहायता से हम उससे प्रश्न पूछेंगे और उत्तरदाता अपने को उत्तर देंगे तो हमें आंकड़े मिल जाएंगे। अब सर्वेक्षण करते हैं तो सर्वेक्षण के साधनों की तैयारी का टॉपिक अपने देखिए आगे। तो अब सर्वेक्षण की साधनों की तैयारी कैसे करते हैं, यानी सर्वेक्षण करने हेतु सबसे प्रचलित साधन विद प्रचलित साधन प्रश्नावली या साक्षात्कार अनुसूची है। ये एक प्रश्नावली बना लेंगे, प्रश्नों की संख्या बना लेंगे कि उस व्यक्ति से ये जाकर अपने को प्रश्न पूछने हैं। तो वो प्रश्नावली बनाते समय हमें किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए तो वो देख लीजिए। यानी प्रश्नावली ज़्यादा लंबी नहीं होनी चाहिए, कि प्रश्न बहुत ज़्यादा नहीं होने चाहिए। प्रश्नावली को सामान्य प्रश्नों से शुरू करना चाहिए, उसके बाद में ही विशिष्ट प्रश्न पूछने चाहिए। इसके बाद में प्रश्नावली से सही प्रश्न ही पूछे जाने चाहिए ताकि आगे उत्तर देने वाला स्पष्ट उत्तर दे सके। इसी प्रकार प्रश्नों का क्रम भी सही होना चाहिए। जैसे किसी का सबसे पहले उसके दादाजी का नाम पूछे, उसके बाद में पिताजी का, उनके बच्चों का नाम पूछे, तो ये क्रम होता है, तो प्रश्नों का क्रम सही होना चाहिए। इसके बाद में प्रश्न क्या है कि स्पष्ट होने चाहिए ताकि आगे उत्तर देने वाला है वो शीघ्र और स्पष्ट उत्तर दे सके, उसको समझ लगे इसकी क्या पूछना चाहता है। तो इस प्रकार एक प्रश्नावली तैयार करनी चाहिए आंकड़े संग्रहण करने के लिए। तो ये इसको दोबारा देख लीजिए, ये सिलेबस का एक महत्वपूर्ण टॉपिक है, आंकड़ों का संग्रह, इसे इंग्लिश में Collection कहते हैं और आंकड़ों को समक भी कहते हैं। ये भी बात ध्यान रखना। सबसे पहले अपने देखा उद्देश्य, उद्देश्य मतलब कोई समस्या को समाधान करने के लिए। इस प्रकार आंकड़े दो प्रकार के होते हैं, प्राथमिक और द्वितीयक आंकड़े होते हैं। प्राथमिक बताइए, किसी साधारण व्यक्ति से आप मिल करके सीधे उससे प्रश्न पूछ करके जो आंकड़े लिखते हैं पूछते हैं वो प्राथमिक हो गए, और लिख करके आगे स्रोतों तक पहुंचाते हैं तो वो हो जाते हैं द्वितीयक आंकड़े कहलाते हैं। तो इसके बाद में देख रहे अब आंकड़े संग्रहित कैसे करते हैं, एक प्रश्नावली से सर्वेक्षण करते हैं किसी के पास जाके। और प्रश्नावली बनाई कैसी जाती है, यानी किन किन साधनों का उपयोग करना चाहिए, तो ये अपने अभी देखा था।
कि प्रश्नावली ज़्यादा लंबी नहीं होनी चाहिए, उसमें सामान्य प्रश्न होने चाहिए, प्रश्नों के सही प्रश्न पूछे जाने चाहिए, प्रश्नों का क्रम सही होना चाहिए, प्रश्न स्पष्ट होना चाहिए ताकि उत्तरदाता सही स्पष्ट उत्तर देने में सक्षम रहे। तो दोस्तों, ये तो एक टॉपिक था आंकड़ों का संग्रहण, यानी आंकड़ों का संग्रहण या Collection. तो ये संगणक भर्ती 2018 का एक महत्वपूर्ण टॉपिक जो सिलेबस में है, Collection नाम से है। तो ये अपने एक टॉपिक देखा। तो दोस्तों, ये तो था टॉपिक। तो धन्यवाद दोस्तों, अब फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। तो जय हिंद, जय भारत।